पूरी दुनिया एक तरफ कोरोना वाइरस के कारण जो समस्या पादा हुई है जिंद्गियां बचाने के लिए दुनिया जंग लड़ रही है ऐसी संकट की घड़ी में हिंदुस्तान के भी केंद्र सरकार हो या राजसरकारे हो सभी डिपार्टमेंट और ये प्रकार से सभी नागरीक ये कोरोना वाइरस की लड़ाई में पिछले दो धाई महीने से लगे हुए ऐसे समाई साइकलोन का इतना बड़ा संकीर और वो भी सूपर साइकलोन बहुती चिंता का विशे था बंगाल जाते जाते वो भुडिशा को भी कितना नुक्सान कर पाएगा ये हमेशा चिंता का विशे बना रहा लेकिन जिस प्रकार से यहां पर व्यवस्ताएं इंस्ट्रिश्लाइज हुई है गाउं तक नागरिकों को क्या करना है ऐसे संकट के समय इसकी भली भाती जानकारी होने के कारण यहां जीवन बचाने में बहुत बड़ी सफलता मिली है और इसके लिए उडिशा के नागरिक उडिशा का प्रसासन और उडिशा के मुख्यमंत्री सिमान नविन बाबू उनकी पूरी टीम अभिनंदन के अधिकारी है लेकिन जब इत्री बड़ी प्रकुर्टी आपदा आती है तब संपत्ति का नुक्सान तो होता ही है पच्चिम मंगाल की तुल्ना में उडिशा में उतना नुक्सान नहीं हुआ है लेकिन जाते जाते भी वो पूंच पटक करके तो जाता ही है ऐसे प्रकार का संकट और इसलिए हाउसिंग में, अग्रिकल्चर में, पावर में, कम्मुनिकेशन में, इन्फा सक्कर में जो नुक्सान हुआ है तो मैंने आज पूरा डिटेल रिव्यू लिया है राज्य सरकार ने भी विस्तार से मेरे सामने सारी बाते रखी है यहां की सरकार की व्यवस्ता की तरफ से बहुत जल्द उसका अकलन करके रिपोर्ट बारत सरकार को मेलेगी बारत सरकार की टीम भी ततकाल यहां पहुँचेगी और पूरी परिस्तित्री का रिव्यू करकर के लंबे समय के लिए रिलीफ हो, रिस्टोर करने की बात हो, रियेपेटिशन की बात हो, इन सारी चीजों को प्रात्विक्ता देते हुए काम आगे बढ़ाये जाएगा लेकिन ततकाल आवशक्ता को धानवा रखते हुए भारत सरकार के तरफ से 500 करोड रुपिया एडवांस ववस्ता की रूप में देने का हमने देने किया है और बाकी आवशक्ता हैं, एक बार कंप्लीट सर्वे होने के बाद, रियेवेलिटेशन की पूरी योजना बनने के बाद, भारत सरकार भी कंदे से कंदा मिला करके ओरिशा के विकास की यात्रा में और संकर की घड़ी से बाहर निकलने के काम में पूरी तरह मदद करेगा बहुत बहुत धन्यवाद